हेलो दोस्तो एंड लिश्र डिएटॉडिस्ड म्मा आपका बहुत स्वागत है नожд क्लास में हम ल Daar्ट साइंस के डिगार्डिंज यहां पे रेलवेर और आरर्पिर टैज देखे क्या ठीक है इसमें प्रिवेर सेर का पेपर को देख रहे थे अब ही उसको डिले किया है लेकिन हम कुछ दिन बाद इसको भी स्टार्ट करेंगे तो इमेद करते हैं अगर आप चनल पर नए है चनल को सब्सक्राइब करिए विडियो को लाइक करिए अपने यार दोस्तों को पर सेर करिए कोई भी अगर आपको क्यों है तो आप यहां पर क जल्य दाब कर रहा है एक होता है गोलाकार प्रिष्ट तनाव ठीक है गोलाकार प्रिष्ट तनाव ये किसके करण होता है ये जल का बूंद होता है जल के बूंद के करण ठीक है यहां पर जल्य दाब के करण कौन सा तना अगपन होता है तो आपका आयतनीक तनाव हो जाएगा ठीक है, option number disease cancer हो जाएगा, आयतनिक तनाव, जली ये दाव के करण यहां पूत्पन होता है, जल के बून के करण कौन सा तनाव होता है, गोला कार पिष्ट तनाव, ठीक है, इसको भी याद रखेंगे, यह भी आपके exam में यहां पूछ सकता है, first question था, यह अपका पूछा गया है, यह आपका light chapter सा है कि प्रकास विद्दुध धारा का अधिकता मान क्या का लाता है, ठीक है, प्रकास विद्दुध धारा, एक होता है प्रकास विद्दुध प्रभाव, ठीक है, एक होता है आपका प्रकास विद्दुध प्रभाव, ठीक है, इसके बारे में आप जानत तो लाइट इस पर डालेंगे, इससे क्या होता है, इलेक्टॉन बाहर निकलते हैं, ठीक है, यह क्या निकलते हैं, इलेक्टॉन, इससे क्या होता है, इलेक्टॉन यहां पर बाहर निकलता है, जब भी लाइट पड़ेगा, किसी मेटल पर, तो एलेक्टॉन क्या होते हैं, बा परआप काहल है तुसको याद रखें के प्रकास विधुथ पर भाग था की जब भी मेटल पर, संचर्विध दालती है तो, उसको ज псих कि प्याप प्रबा भाग को जए आसब हो जाएगा option number B संत्रिप्त धारा स्ट्रोफ यहां पे आपका धारा का लाएगे ठीक है अगला देखिए नेक्स कोशन आपको यहां पे कहा गया है कि निम्ली में से कौन सा एक सेट्रिक अमल का प्राकिर्तिक स्ट्रोफ है ठीक है यह काफी अच्छा कोशन है सेट्रिक एसिट क्या प्राकिर्तिक स्ट्रोफ इसमें से क्या है ठीक है तो उमिद करते हैं आपको कुशन जो है समझ मां आ रहा होगा सेट्रिक एसिट किसमें पाजाता है निबू में ठीक है निबू में यहां पे आपका सेट्रिक एसिट पाजाता है और आप देखे तो option number C सामसर हो जाए इमली में अगर आप देखे तो tartaric acid पाए जाता है ठीक है tartaric acid और अलू अब देखे अलू का जो है क्लोरोजेनिक एसिट होता है ठीक है chlorogenic acid यहां पे होता है इसको करता है chlorogenic acid इसके छिलके में और यह क्या करता है आपको जो है यहां पे होगा यह cancer के जो है आप cancer से बचाता है ठीक है थीक है cancer के बचाव के कारण होते है यह आपका पर ओप्शन नमबर से तुम्हें आपको इक्जाम की पउइंट अभी से काफी इंपोर्टेंट है ठीक है अगला को संदेखियो आपको कहा गया है काफी अच्छा को कि किसी वस्तु को केंदर से बाहर की ओर जुकाने अत्वा ध्रकेलने के लिए कार करने वाला च्छादंबल यहां पर क्या का राता है ठीक है कोई वस्तु है केंदर से बाहर यानि कि अगर कोई वस्तु यहां पर गती कर रहा है ठीक है यह आपका डायरेक्शन आप मोशन हो ज योगा Centrifugal force लगेगा अंदर की तरह बाहर क्या लगता है Centrifugal force होता है तुसको याद रखेंगे यहाँ पर Centrifugal force होता है और तुसको यहाँ पर याद रखेंगे यह आपका हो जाएगा अब केंदरीबल सेंट्रीफिगल फोर्स जो होता है आपका यहां पर ठीक है तो अप्सन नमबर सी इसका अउसर हो जाएगा ठीक है यह काफी अच्छा कोशन था आपका मोशन से कोशन पूछा गया था तो अगर वहां पर देखें आपका वर्क और नर्जी है मोशन है वन डा करके देखेंगे अब अगला कोशन देखेंगे अगला कोशन आपको है कि वास्प का तरल जल में परिवतन कौन सी भौतिक रिया है ठीक है वास्प का तरल यानि कि जल में परिवतन मतलब तरल में परिवतन अगर मानले यह आपका वास्प है ठीक है और किसमें चेंज हो रह रहा है यहां पर यह हो जाएगा यह वाटर में चेंज हो रहा है यह क्रिया क्या क्या आती है वास्प से जल में जाएंगे तो यह आपका संघनन का रहाता है ठीक है संघनन का रहाता है तो यह आपको पूछ रहा था कि वास्प का तरल मतलब जल में परिवर्तन वास्प का यह उर्दोपातन में क्या होता है एक होता है कपूर आयोडीन ठीक है यह सब क्या है उर्दोपातन के एक्जामपल्स है ठीक है इसमें होता क्या है उर्दोपातन सब्लीमेशन में कि कोई सॉलिड है यहां पर अगर बात करें यहां पर सॉलिड है ठीक है तो यह डारेक्ट किसमें इसको यहाँ संगर मैं याद रखेंगे और वास्पन क्या होता आगा और यहाँ कीरे एक का होलाता है चाहित क्या होगसने है हर एक जाएगा चाहित कर해요 आपके एक्जाम के पॉइंट अभी उससे काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है, कोई भी दिख्कत है, कोई परसान है, आपके लिए अच्छा अच्छा यहां पर कॉंटेट देने की कोशिद करेंगे, ठीक है, और हम दे भी रहे हैं यहां पर, आपको देखे डारिक जो कोशन ह कितना है, ठीक है, बरेलियम, अगर आप पिरियाडिक टेवल देखते हैं, तो क्या होता है, हाइड्रोजन होता है, हिलियम होता है, ठीक है, यहां पर हाइड्रोजन हिलियम होता है, ठीक है, यहां पर आपको क्या होता है, ठीक है, यहां पर आपको क्या होता है, ठीक है, ठी फीच वाला क्या होता यह D-block होता है तो यह एक हो जागे तीन और यहाँ पर चार होता बारेलियम का ठीक है तो अटोमिक नंबर की बात कर रहा है पर मालू स्क्रमांग की यह कितना होता है चार और अटोमिक वेट ठीक है मैंज यहां दे परमालू भार कितना हो जाता है 9.012 इसका atomic weight होता है 9.012 बेरेलियम का और अर्थ मेटल का ये आपका element होता बेरेलियम ठीक है उम्मुद करते हैं आपको पहले साया होगा जब भी हम periodic table पढ़ेंगे तो अच्छे से यहाँ पर explain कर देंगे आपके लिए ठीक है ये कापी अच्छा question था तो क्या आजा का 4 हो जागा एक दूसरे का connect करने कोशिद करिए ठीक है जैसे यहाँ पर मैंने का किया आपको परमारु करमांग बरेलियम का कहा दिया तो आप कोशिद करिए इससे इर्थिकर जितना S-Block का है या P-Block का है जितना भी हो सकता है पूरी periodic table आप अच्छे से पढ़िए वहीं से question बनाता है और कहीं से नहीं से बनाए इसे परमारु करमांग कोशिद का पढ़िए तो इसके आप क्या करिए इसकी atomic weight के बार एंप पढ़ लिजा इस ब्लॉक का है तो को पता हुए है कि आस ब्लॉक बढ़ लिजिये उसके बास कौन सा मैटल पाढ़े है और फोसिरम पूसर मैं अपक्षा अग्युजे मेंज्र तो यहां से कोस्ण कान है पर क Culture में देखने यहां पर फ्रतान में टोंटाल इंटर्णल रिफ्लैक्शं विलिक्साइग कि यह होता है इसको नम्बर बी। हो जाएगा है इसको नम्बर टोटल इंटर्णल रिफ्लैक्शन है इसको हिंदी थे पूर्ड आंतरिक प्रावर्तन तोटल इंटर्नल रिफमेक्जन, अब यह होता क्या है। कि जब भी आप क्या करते हैं जो आपका आपतन कोन होता है। वाप सी गोड़न होता है उसे क्या होता है बढ़ाया जाता है ाती है तो घुके है क्या कालाती है क्या होता है यह होता टोटल इंटनल रफ्लैक्शन यह hoता है आपको तो कि छो यह होती है वह क्या होती है आप ती वो क्या हो जाएगी यहां पर वापस उस collaborate डाइरेक्शन में क्या है वापस जो है लोट जाती है ठीक है उसी घटना को क्या करता है पूल आंत्री प्रवस्तर यहां पे कहा जाता है ठीक है तो आप्शन नुबर बीस का अंसर हो जाएगा अगला है अपका देखें नेक्स को सधार्था और कार्मिक पदार्थों को ग्रह श्ट्रेस होता है क्या होता है बल भाई श्यतरफल ठीक है बल भाई आपका श्यतरफल ँगतल नुबर तनाव का इसका बाद दिखिए नेक्स कोसण फिनाल कराव तिक है त्युक्यानेक्स पोड़ कहा है टेक है तो फिनाल करा सानिक सुत्र क्या होता है यह होता है 66 H5OH ठीक है 46 S5醐, यह अपका फिनाल का फ़ार्मूला होता है ठीक है फिनाल से ऐ Kubernetes, ऐन थी चनल करें और tournaments की बात करें यह गारेखर तोומ के अगर कोई भी डाउट है कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं बता सकते हैं ठीक है तो अगर आपको क्लास अच्छा लागा तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने यार दोस्तों को शेर करें जल्द ही हम हम आपके लिए जो एंस् के साथ में और भी सारे एक्जाम्स की जो भी तयारी है उसके लिए भी जो भी हो पाएगा उसको हम देखेंगे ठीक है तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में तप लग थेंक्यू सो मच